नमस्ते बच्चों, स्वागत है आपका SardarVallabhbhaiPatel EnglishMedium School Yawal की ऑनलाइन क्लासेस में। मैं हूँ आपकी हिंदी टीचर और आज हम पढ़ेंगे कक्षा सातवीं का विषय हिंदी सुलभभारती का छठवां अध्याय, जिसका नाम है पृथ्वी से अग्नि तक। तो पृथ्वी से अग्नि तक पाठ का अध्याय से ही हमें पता चलता है पृथ्वी और अग्नि अब्दुल कलाम जी के दो बड़े आविष्कार थे। तो इन आविष्कारों में पृथ्वी से जो पृथ्वी का पहला आविष्कार था और अग्नि तक का जो किया गया आविष्कार, उन दोनों में उन्हें किस प्रकार की किस प्रकार की घटनाएँ और उन उन किस प्रकार के समस्याओं का सामना उन्हें करना पड़ा, तो उसी का वर्णन इस पाठ में अब्दुल कलाम जी ने किया है। अब्दुल कलाम जी जैसे व्यक्ति का व्यक्तित्व कौन नहीं जानता, सभी जानते हैं। आज ये हमारे समाज के और देश के सबसे महान व्यक्तियों में से गिने जाते हैं। अब्दुल कलाम जी ने बहुत से कार्य किए देश के लिए, समाज के लिए, विज्ञान के लिए, जिससे उनका व्यक्तित्व सभी के सामने खुलकर आया और सभी के लिए वो एक मिसाल बने। तो सबसे पहले पाठ का पठन करने से पहले हम अब्दुल कलाम जी का जीवन परिचय जान लेते हैं। जन्म 15 अक्टूबर 1931 को तमिलनाडु के रामेश्वरम में हुआ। उनकी मृत्यु 27 जुलाई 2015 को हुई और उन्होंने रचनाएँ की अग्नि की उड़ान, छुआ आसमान आदि। अब परिचय में है डॉक्टर अब्दुल कलाम जी ने राष्ट्रपति पद को विभूषित किया। राष्ट्रपति पद अर्थात वो हमारे पूर्व राष्ट्रपति रह चुके हैं। अनमोल योगदान के लिए आपको भारत रत्न सम्मान प्राप्त हुआ। भारत रत्न सम्मान ऐसा होता है जो ऐसे व्यक्ति, ऐसे महान व्यक्तित्व को दिया जाता है जिन्होंने देश, समाज और विज्ञान या अलग-अलग कलाओं में या कार्यों में अपना योगदान दिया हो, जो कि देश और समाज के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण रहा हो। तो ऐसे लोगों को भारत रत्न पुरस्कार दिया जाता है। तो अब्दुल कलाम जी ऐसे ही महान व्यक्तित्व के थे, इसीलिए उन्हें भारत रत्न पुरस्कार प्राप्त हुआ। प्रस्तुत आत्मकथा अंश में लेखक ने अग्नि के प्रक्षेपण में आने वाली कठिनाइयों, वैज्ञानिकों के अधिक परिश्रम को बताया है। तो इस जो ये जो पाठ अब्दुल कलाम जी ने लिखा है, यहाँ पर जब वो एक विज्ञान को विज्ञान के शोध के लिए जब वो कार्य करते थे तो उन्हें किस प्रकार की कठिनाइयों का सामना करना पड़ता था और, और किस प्रकार जो उनके साथ में और वैज्ञानिक होते थे वो किस प्रकार से परिश्रम करते थे, उसे बताया गया है। तो उन्होंने ये अपने शब्दों में बताया है। अब स्वयं अध्याय में सबसे पहले तो यहाँ पर क्या करना है आपको, किसी महान विभूति अर्थात एक आधा महान व्यक्ति जो आपको आपके जीवन को प्रभावित करता हो, उसका जीवन क्रम करना है, लिखना है और उसी प्रकार उससे जन्म से लेकर शालेय शिक्षा, उनके कार्यों को भी लिखते जाना है। या आप आपके घर पर स्वयं किसी भी महान व्यक्तित्व को सामने रखकर कर सकते हैं। अब हम पाठ का पठन करते हैं।
अब्दुल कलाम जी कहते हैं, बालासोर में अंतरिम परीक्षण का काम पूरा होने में अब भी कम से कम एक साल की देरी थी। बालासोर जो था वहाँ पर परीक्षण का काम चल रहा था, तो उसमें अभी भी एक साल की देरी थी। हमने पृथ्वी के प्रक्षेपण के लिए श्रीहरिकोटा अंतरिक्ष केंद्र में विशेष सुविधाएँ स्थापित की थी। तो अब्दुल कलाम जी कहते हैं कि जब पृथ्वी से प्रक्षेपण अर्थात पृथ्वी से किसी भी चीज़ को छोड़ा जाता है ऊपर की ओर अंतरिक्ष में, तो उसका जो प्रक्षेपण था तो उसके लिए श्रीहरिकोटा जो कि भारत का सबसे बड़ा अंतरिक्ष केंद्र है, तो उस तो वहाँ पर अलग अलग सुविधाएँ स्थापित की। इनमें से एक लॉन्च पैड, एक लॉन्च पैड, ब्लॉक हाउस, नियंत्रण उपकरण और चलित दूरमिति केंद्र शामिल थे। इतने केंद्रों को उन्होंने श्रीहरिकोटा में स्थापित किया। पृथ्वी उपग्रहों को 25 फरवरी 1988 को सुबह ग्यारह बजकर तेईस मिनट पर छोड़ा गया छोड़ा गया। जो पृथ्वी उपग्रह था, पृथ्वी नाम का जो उपग्रह था जिसे हम सैटेलाइट कहते हैं, तो तब वो कब छोड़ा गया? 25 फरवरी को छोड़ा गया 1988 में, ठीक है। और कब? सुबह ग्यारह बजे बजकर तेईस मिनट को। यह देश के रॉकेट विज्ञान के इतिहास में एक युगांतरकारी घटना थी, अर्थात ये एक ऐसी घटना जी जो युगों तक याद रखी जा सके। निर्देशित मिसाइलों के क्षेत्र में एक आत्मनिर्भर देश के रूप में पृथ्वी के उद्भव ने उद्भव ने संसार के सभी विकसित देशों को विचलित कर दिया। जब कोई भी देश कोई कार्य करता है विज्ञान से जुड़ा हुआ या नवीन आविष्कार करता है, तब वह केवल अपने ही देश को नहीं, उसी के साथ वो अन्य देशों को भी बहुत ही अलग से प्रभावित करता है और विचलित कर देता है। जो विकसित देश होते हैं, जो हमसे आगे देश होते हैं, उन्हें भी जब हमारे विकास कार्य अच्छे से होते हैं, अलग अलग आविष्कार किए जाते हैं, तो विकसित देश तक विचलित हो जाते हैं। सामर्थ्यशील नागरिक अंतरिक्ष उद्योग और व्यवहार मिसाइल आधारित सुरक्षा प्रणालियों ने भारत को चुनिंदा राष्ट्रों के समूह में पहुंचा दिया। जैसे जैसे भारत में अलग अलग आविष्कार होने लगे, जैसे जैसे भारत के वैज्ञानिक अपना योगदान भारत के विकास और आविष्कार में करते गए, उसी प्रकार उसी वजह से जो विकसित देश थे तो वो उसी देशों के साथ में हमारा भारत भी एक सुरक्षा प्रणालियों के रूप में चुनिंदा राष्ट्रों के समूह में शमाल पहुंच गया था। लेकिन क्या एक पृथ्वी ही पर्याप्त थी? हाँ, कोई भी कार्य जब हम करते हैं तो क्या वो पर्याप्त होता है? हमें और नहीं करना चाहिए कार्य जिससे हमारा देश विकसित हो, ऐसा अब्दुल कलाम जी सोचते थे। क्या चार पांच मिसाइल प्रणाली या प्रणालियों का स्वदेशी विकास हमें पर्याप्त रूप से ताकतवर बना पाएगा?
जब अब्दुल कलाम जी के मन में यह विचार आया, ये विचार क्यों आया? क्योंकि जो अलग विकसित देश थे वो और विकसित देश थे वो अलग अलग आविष्कार हमेशा करते रहते थे। तो अब्दुल कलाम जी भी ये सोचते थे कि केवल पृथ्वी का ही हम जब परीक्षण कर रहे हैं तो क्या ये काफ़ी है हमारे देश के लिए? उसी समय अग्नि को एक टेक्नोलॉजी प्रदर्शन परियोजना के रूप में विकसित किया जा रहा था। अब दूसरा जो पृथ्वी के बाद जो उन्होंने अलग आविष्कार करना चाहा वो अग्नि। तो ये जो था वो टेक्नोलॉजी प्रदर्शन परियोजना के रूप में विकसित किया गया। मतलब हमारे देश की जो टेक्नोलॉजी है उसे किस प्रकार से विकसित किया जाए। देश के भीतर उपलब्ध समस्त संसाधनों को दांव पर लगाकर यही एक उत्तर था। अर्थात जब कोई भी बड़ा आविष्कार होता है तो बहुत कुछ दांव पर लगाना पड़ता है वैज्ञानिकों को, देश सामा जो हमारे देश के कार्य कार्य कर, करता होते हैं उन्हें बहुत सी चीज़ें दांव पर लगा देनी पड़ती हैं। अग्नि टीम में 500 से अधिक वैज्ञानिक थे और इन विशाल प्रक्षेपणों में अनेक संगठनों का नेटवर्क बनाया गया। जो अग्नि थी उसमें 500 से अधिक वैज्ञानिक काम कर रहे थे और वो जो अनेक अलग अलग संगठनों को स्थापित करके ये कार्य हो रहा था। अग्नि का प्रक्षेपण 20 अप्रैल उन्नीस सौ नवासी को आधारित निर्धारित किया गया। यह एक अभूतपूर्व अभ्यास होने जा रहा था। अंतरिक्ष प्रक्षेपण यान के विपरीत मिसाइल प्रक्षेपण में व्यापक स्तर पर सुरक्षा संबंधी खतरे शामिल होते हैं। प्रक्षेपण की पूर्व तैयारी की सारी गतिविधियों तक कार्य के अनुसार पूरी हो गई थी। तो अब्दुल कलाम जी कहते हैं कि जब अग्नि का प्रक्षेपण किया गया, वह समय था 20 अप्रैल उन्नीस सौ नवासी का था, जो निर्धारित कर दिया गया था। और यह अभूतपूर्व अभ्यास होने जा रहा था, जो सबसे भारत में सबसे प्रथम किया गया। और प्रक्षेपण यान की विपरीत मिसाइल थी ये। तो मिसाइल जो होती है वह उसके जितनी उसकी पूर्व तैयारी की जाती है, उस पूर्व तैयारी में ये भी ध्यान में रखा जाता है कि उससे कोई दुर्घटना न हो, सुरक्षा संबंधी सभी चीज़ों को रखा जाता है। क्योंकि एक मिसाइल जो होती है वह एक विस्फोट कारक होती है, जिससे बहुत सी बर्बादी भी हो सकती है। तो उसका जब प्रक्षेपण किया जाता है तो बहुत सी सावधानियाँ भी बरतनी पड़ती हैं। तो इसका विचार अब्दुल कलाम जी हमेशा करते रहते थे। जिस समय हम टी चौदह सेकेंड पर थे, कंप्यूटर ने संकेत दिया कि उपकरणों में से कोई एक ठीक से काम नहीं कर रहा है। इसे तुरंत सुधार लिया गया। इस बीच निचली रेंज केंद्र ने होल्ड के लिए कहा। अगले कुछ सेकंडों में जगह जगह होल्ड की ज़रूरत पड़ गई। हमें प्रक्षेपण स्थगित करना पड़ा। जब जब सब कार्य हो रहे थे, जब प्रक्षेपण का कार्य शुरुआत की गई तो प्रक्षेपण में चौदह सेकेंड पर थे जब करने के लिए, जब का जैसे ही प्रक्षेपण करने वाले थे तो चौदह सेकेंड बाकी थे, तभी कंप्यूटर ने संकेत दिया कि कुछ यहाँ पर कमी है तो इस काम को रोक दिया गया। और इस बीच निचली जो रेंज होती है, अर्थात कम जो रेंज होती है, उसमें हमेशा केंद्र के द्वारा होल्ड अर्थात रुके ऐसा संकेत उन्हें मिलने लगा था, जिससे कारण जो प्रक्षेपण उस दिन होने वाला था वह स्थगित करना पड़ा। आगे है, मैं अपनी टीम के सदस्य से मिलने गया जो सदमे और शोक शोक की हालत में थे। अगर आप बहुत दिनों से किसी कार्य को लेकर उसी में जुटे हुए हैं और वह कार्य बहुत ही मेहनत से कर रहे हैं, उसमें आपने दिन रात लगा दिए और जब वो काम बिगड़ने लगता है या नहीं होता है, तब बहुत ही ज़्यादा शोक और दुख होता है, एक सदमा हो जाता है। तो उसी प्रकार अब्दुल कलाम जी की जो टीम थी वैज्ञानिकों की, वह बहुत ही सदमे और शोक में थी कि जो हमने काम किया है वो आज होगा कि नहीं। मैंने एस एल वी थ्री के अपने अनुभव को उनके साथ बांटा। अब्दुल कलाम जी एक बहुत ही अनुभवशाली थे, तो उन्होंने उन जब प्रक्षेपण यान था उन्होंने एक एस एल वी किया था थ्री, तो उनके अनुभव को उन मित्रों के साथ, उनकी टीम के साथ बांटा। मेरा प्रक्षेपण यान तो गिरकर समुद्र में खो गया था, लेकिन उसकी वापसी सफलता के साथ हुई। उन्होंने कहा कि जब प्रक्षेपण चालू हुआ तो वो एक प्रकार से खो गया, वो नष्ट होने वाला था, फिर भी जो उसकी वापसी हुई जिससे मुझे सफलता प्राप्त हुई। आपकी मिसाइल अभी तक आपके सामने है, वास्तव में आपने कुछ भी ऐसा नहीं खोया जिससे एक दो सप्ताह के काम से सुधारा न जा सके। उनका कहना था कि मेरी मिसाइल तो समुद्र में खो गई थी, तुम्हारी तो सामने ही है, तो क्या तुम एक दो हफ्ते से इस काम को सुधार नहीं सकते? कभी भी हार नहीं मानना चाहिए, और जो हार मान लेते वो कभी अपने कार्य को नहीं कर पाते, ऐसा अब्दुल कलाम जी का अपनी टीम के लिए कहना था। इस विवरण ने उन्हें जड़ता की हालत से झकझोर कर बाहर निकाल लिया और सारी की सारी टीम उप प्रणालियों की जांच और उन्हें ठीक करने के लिए काम में फिर से जुट गई। अब जैसे ही अगर हमें कोई प्रेरणा देने वाला, अच्छी गाइडेंस करने वाला अगर कोई व्यक्ति मिल जाता है तो हम क्या करते हैं, हमारा जो सदमा है या हमारा जो दुख है उसे भूल जाते हैं और कार्य में जुट जाते हैं। ऐसे ही अब्दुल कलाम जी की टीम के साथ भी हुआ जब अब्दुल कलाम जी ने उन्हें प्रेरित किया। अगले दस दिन तक दिन रात चले विस्तृत विश्लेषण के बाद हमारे वैज्ञानिकों ने मिसाइल को एक मई उन्नीस सौ नवासी को प्रक्षेपण के लिए तैयार कर लिया। तो जब सभी लोग अब्दुल कलाम जी से जो टीम थी वो प्रेरित हुई, तो वह जो कार्य था मिसाइल का वो एक मई उन्नीस सौ नवासी को हुआ।
तैयार कर लिया गया। लेकिन स्वचालित कंप्यूटर जांच अवधि के दौरान टी दस सेकेंड पर एक होल्ड का संकेत दिखाई दिया। मतलब अभी भी कुछ ना कुछ कमी रह गई थी, जिसकी वजह से उन्हें होल्ड के संकेत अभी भी मिल रहे थे वैज्ञानिकों को। प्रक्षेपण फिर एक बार स्थगित हो गया। रॉकेट विज्ञान के क्षेत्र में इस तरह की चीज़ें बहुत आम है और अक्सर अन्य देशों में भी होती रहती है। आप तो देखते हो कि आप अगर छोटा सा कार्य भी घर में करते हैं तो क्या होता है, बिगड़ता है। आपका कोई भी काम, आप अगर साइकिल चलाने से लेकर जब छोटा बच्चा होता है तो वो साइकिल चलाना सीखता है तो क्या वो एक दिन में चलाना, चला चला लेता है? नहीं, हम कोई चीज़ बनाते हैं, किसी कला को करते हैं तो वो क्या हम एक दिन में कर पाते हैं? नहीं, उसे धीरे धीरे ही सुधारा जाता है। तो जो प्रक्षेपण होता है, वैज्ञानिकों के बड़े बड़े कार्य होते हैं, उसमें यह आम बात होती है। मैंने D R D L R C I परिवार के 2000 से अधिक सदस्यों को संबोधित किया। ये डी आर डी और आर सी आई ये एक वैज्ञानिक संगठन होते हैं जो कि जिसमें बहुत से सदस्य काम होते हैं तो काम करते हैं तो तब वहाँ पर 2000 से भी अधिक सदस्य थे जिन्हें अब्दुल कलाम जी ने संबोधित किया। अब संबोधित करते हुए अब्दुल कलाम जी कह रहे हैं, बहुत मुश्किल से ही कभी किसी प्रयोगशाला या आर एन डी संस्थान को देश में पहली बार अग्नि जैसी प्रणाली विकसित करने का अवसर मिलता है। यह महान अवसर हमें दिया गया है। स्वाभाविक रूप से बड़े अवसर अपने हाथ, अपने साथ बराबर की चुनौतियाँ लेकर आते हैं। हमें हिम्मत नहीं हारनी चाहिए। समस्याओं को हमें हराने का मौका नहीं देना चाहिए। देश को हमसे सफलता से कम कुछ भी पाने का अधिकार नहीं है। आइए सफलता को लक्ष्य बनाएं। यहाँ पर अब्दुल कलाम जी ने फिर से अपने जो कार्यकर्ता थे या अपने जो वैज्ञानिक मित्र थे उन्हें फिर से संबोधित किया। संबोधित करते हुए वो वह कहने लगे कि जीवन में जब हम कार्य करते हैं या किसी प्रणाली या किसी का, किसी को बनाते हैं या किसी का आविष्कार करते हैं तो चुनौतियाँ आम बात है, पर हमें हम हिम्मत नहीं हारनी चाहिए और हमें हमें इस मौके का फ़ायदा उठाकर हमें उस कार्य को फिर से एक नए रूप में करना चाहिए और सफलता को ही लक्ष्य बनाना चाहिए, ऐसा अब्दुल कलाम जी ने संबोधित करते हुए कहा। लगभग खत्म कर चुका था। अब आगे क्या कहते हैं अब्दुल कलाम जी, अपना संबोधन लगभग खत्म कर चुका था कि मैंने लोगों को कहते हुए पाया, मैं आपसे वादा करता हूँ महीने के खत्म होने के पहले ही अग्नि का कामयाबी से प्रक्षेपण करने के बाद हम यहाँ वापस मिलेंगे। अर्थात वैज्ञानिकों में एक नई चेतना फिर से जागृत हो गई कि वह ये कार्य को कर सकते हैं और वह करके ही दिखाएंगे, ऐसा उन्होंने अब्दुल कलाम जी से वादा किया। यह किसी आश्चर्य से कम नहीं था कि कैसे सैकड़ों कर्मचारियों ने लगातार काम करके प्रणाली की तैयारी का काम स्वीकार्यता परीक्षणों सहित केवल दस दिन में पूरा कर डाला, लेकिन अब बाधाएँ पैदा करने की बारी विपरीत मौसम की थी। एक चक्रवात का खतरा मंडरा रहा था। सभी कार्य केंद्र उपग्रह संचार के ज़रिए आपस में जुड़े हुए थे। मौसम संबंधी आंकड़े रुक रुक कर आने लगे और दस मिनट के अंतराल में उनकी बाढ़ सी आ गई। अब क्या हुआ? दस दिनों ने ही नई चेतना के साथ वैज्ञानिकों ने सभी कार्य को कर डाला, मगर प्रकृति प्रकृति किसी के लिए नहीं रुकती और किसी के अनुसार नहीं चलती। तो अब क्या हुआ? खतरा जो था वह एक प्रकृति के द्वारा किया गया था, मौसम के द्वारा किया जा गया था, जो कि चक्रवात का खतरा था। जो केंद्र और उपग्रह जो होते हैं, संचार के सभी साधन एक दूसरे से जुड़े होते हैं। जुड़े होने के कारण वह मौसम, जो मौसम होते हैं या वातावरण होता है, वो भी उसे प्रभावित करता है। तो इसके वजह से वहाँ पर बहुत सी समस्याएँ मौसम से संबंधित आने लगे। अंततः प्रक्षेपण 22 मई उन्नीस सौ नवासी के रोज निर्धारित किया गया। अब प्रक्षेपण फिर से बदल कर 22 मई उन्नीस सौ नवासी में किया। यह पूर्णिमा की रात थी। ज्वार के कारण लहरें किनारों से टकराकर और अधिक शोर मचा रही थी। आपको तो यह ज्ञात ही होगा कि जब भी पूर्णिमा या अमावस्या होती है तो जो ज्वार होता है, जो समुद्र की जो लहरें होती है, वह अपना रूप बदलती रहती है और जो जो से बहती है। तो ऐसी तो उस रात भी ऐसे ही हो रहा था। क्या हम अग्नि के प्रक्षेपण में कल सफल हो गए? यह सवाल हमारे दिमागों में सबसे ऊपर था, लेकिन हम में से कोई भी उस सुंदर रात को के जादू को खंडित करना नहीं चाहता था। अर्थात इन इन सभी इन सभी तकलीफ़ों में और इन सभी जो उनके उन्हें जो बातें उन्हें सबसे ज़्यादा डरा रही थी कि प्रक्षेपण कल हो पाएगा कि नहीं, तो उन सबको भी छोड़कर वो जो सुंदर रात थी, जो पूर्णिमा की रात थी, उसे वो वैज्ञानिक नहीं खोना चाहते थे या खंडित नहीं करना चाहते थे। एक लंबी खामोशी तोड़ते हुए आखिरकार रक्षा मंत्री महोदय ने मुझसे पूछा। रक्षा मंत्री जो होते हैं वह देश की रक्षा या सुरक्षा के कार्य को देखते हैं। तो उन्होंने तब अब्दुल कलाम जी से क्या पूछा? कलाम, कल तुम अग्नि की कामयाबी का जश्न मनाने के लिए मुझसे क्या उपहार चाहोगे? अर्थात एक हम बोलते हैं ना, एक पॉजिटिव विचार जो कि किसी को भी उत्साह से भर देता है। तो इसी साथ जो रक्षा मंत्री थे उन्होंने भी कलाम जी से ऐसे ही प्रश्न पूछा। यह एक मामूली सा सवाल था, लेकिन मैं तत्काल इसका कोई जवाब नहीं सोच पाया। मैं क्या चाहता था, क्या था जो मेरे पास नहीं था, कौन सी चीज़ मुझे और खुश दे दे सकती थी, खुशी दे सकती थी। और तब मुझे जवाब मिल गया, अरे आरसीआई में लगाने के लिए एक लाख पौधों की ज़रूरत है, मैंने कहा। अगले दिन सुबह सात बजकर दस मिनट पर अग्नि मिसाइल प्रज्वलित हो उठी। तो यहाँ पर जो अब्दुल कलाम जी से रक्षा मंत्री ने पूछा कि अगर तुम्हारा जो प्रक्षेपण है वो सफल हो जाएगा तो तुम मुझसे क्या मांगोगे? तो अब्दुल कलाम जी विचार करने लगे कि ऐसा क्या है मेरे जीवन में जो मुझे अभी तक नहीं मिला या नहीं प्राप्त हुआ। तो उन्होंने खुद का नहीं विचार किया, उन्होंने बल्कि जो आरसीआई था, जो कि एक वैज्ञानिक आविष्कार के लिए एक स्थान था या केंद्र था तो उन्होंने सोचा वहाँ पर एक लाख पौधों की ज़रूरत है तो उन्होंने उनसे वो मांगा। अगले दिन सुबह सात बजकर दस मिनट पर अग्नि मिसाइल प्रज्वलित हो उठी। यह एक परिपूर्ण प्रक्षेपण था। सभी उड़ान मानक पूरे हुए। यह एक दुस्वप्न भरी नींद के बाद एक खूबसूरत सुबह में जागने जैसा था। अब यहाँ पर जो कलाम है, वो कहते हैं कि सुबह सात बजकर दस मिनट जो तय था, उस समय पर अग्नि मिसाइल क्या हुई? प्रज्वलित हुई, अर्थात उसने अपना कार्य बखूबी किया, अर्थात उनके जो इतनी मेहनत थी वह आज रंग लाई, जिससे जिससे अब्दुल कलाम जी कहते हैं कि एक बुरा स्वप्न जो कि हमें भरी नींद में आता है तो वह जो बुरा सपना था वह आज एक खूबसूरत सुबह में जाग गया है या बदल गया है। हम अनेक कार्य केंद्रों पर पाँच साल की कड़ी मेहनत के बाद लॉन्च पैड पर आए थे, अर्थात उनकी जो पाँच साल की मेहनत थी वो आज रंग लाई थी। पिछले पाँच हफ्तों के में गड़बड़ियों की एक श्रृंखला की अग्नि परीक्षा से गुजर रहे थे, लेकिन अंततः हमें यह करके दिखा दिया। अर्थात जो अब्दुल कलाम जी थे उन्होंने कभी अपने मित्रों को, अपने वैज्ञानिक जो टीम थे उसे कभी हार मानने नहीं दिया इतनी मुश्किलों के बाद, और आखिरकार उनकी जो विचार थे या उनकी जो सोच थी, अच्छी सोच, पॉजिटिव सोच जो थी, सकारात्मक जो सोच थी, वो आज उन्हें दिख रही थी कार्य रूप में। यह मेरे जीवन के महानतम क्षणों में से एक क्षण था। सिर्फ सौ सेकेंड की भव्य उड़ान ने हमारी सारी थकान को एक पल में धो डाला। सालों की मेहनत का क्या शानदार नतीजा मिला। यहाँ पर अब्दुल कलाम जी अपने वाक्यों को समाप्त करते हुए कहते हैं कि वो जो छः सेकेंड थे जिसमें जो अग्नि थी वो उसने जब प्रक्षेपण किया गया, जब वह उड़ी, भव्य उड़ान ली उसने, तो जो हमारे पाँच साल की मेहनत थी, जो हमारा थकान थी, जो हमारी दिन रात की मेहनत हुई थी, वो एक ही क्षण में धो डाली। हमारी जो थकान थी उसे भुला दिया और सालों की मेहनत का हमें बहुत ही शानदार नतीजा मिला। इसी के साथ मैं यह अध्याय समाप्त करती हूँ। तो आपने जान ही लिया होगा कि सकारात्मक विचार आपके जीवन में किस प्रकार के बदलाव ला सकते हैं और सकारात्मक विचारों से आप आपके जीवन को कितना सफल बना सकते हैं, जो अब्दुल कलाम जी ने बताया। इसी प्रकार आप अच्छे व्यक्तित्व के व्यक्तियों, व्यक्तित्व की कथाएँ, कहानियाँ पढ़िए, जिससे आपके जीवन में भी बहुत से लाभ होंगे और आपको आगे जाके यही सब आपके जीवन को सफल बनाने में, सकारात्मक बनाने में आपके लिए योगदान करेंगे। इसी के साथ इसी पाठ का मैं अंत करती हूँ। धन्यवाद।